दिल्ली वासियों को आज सड़कों पर परेशानियों का सामना करना पड़ेगा।
Delhi पेट्रोल डीलर्स एसोसिएशन ने आज हड़ताल का ऐलान कर दिया है, जिसके चलते दिल्ली के सभी पेट्रोल पंप बंद हैं।
अब राजधानी दिल्ली में पेट्रोल पंप बंद होने के चलते लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अधिकांश सीएनजी स्टेशन भी आज बंद रखे गए हैं और यही वजह है कि लोगों की परेशानी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है।
तो फिलहाल आपको हम बता दें कि आज दिल्ली वासियों को काफी परेशानियों का सामना इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि आज उनकी रफ्तार पर ब्रेक लगने वाला है।
ऑटो एसोसिएशन ने भी बंद का समर्थन किया है और आज उसने भी बंद बुलाया है। दिल्ली से हमारे सहयोगी सूरज अरोड़ा की खास रिपोर्ट कीजिए।
दिल्ली वालों को आज दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि चौबीस घंटों के लिए, एक दिन के लिए पेट्रोल पंप राजधानी दिल्ली के बंद हैं, सीएनजी स्टेशन बंद हैं, लोगों को पेट्रोल नहीं मिल पाएगा। दरअसल हाल ही में पेट्रोल की बढ़ती कीमतों के बाद केंद्र ने पेट्रोल पर और डीजल पर लोगों को राहत देने के लिए ढाई रुपए रेट कम किया था और राज्यों से भी ये अनुरोध किया था कि VAT में कमी करके लोगों को राहत दें, जिसके बाद राज्यों ने भी VAT में कमी की थी और लोगों को राहत प्रदान की थी। लेकिन दिल्ली में ऐसा नहीं हुआ, जिसके बाद पेट्रोल पंप मालिकों का कहना है कि दिल्ली में पेट्रोल की जो खपत है वो कम हुई है। लोगों ने एन सी आर में जाके उत्तर प्रदेश में और हरियाणा से लोग जो हैं वो पेट्रोल खरीद रहे हैं, जिससे राजस्व में उन्हें नुकसान उठाना पड़ रहा है। इस वजह से इस चीज को लेकर आज इस विरोध प्रकट किया है और आज बंद का ऐलान किया। लोग जगह जगह पेट्रोल के लिए परेशान हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। आप यहाँ सुबह सुबह पहुंचे हैं, पेट्रोल ही लेने पहुंचे,
जी सर, हाँ, मैं ड्यूटी पे जा रहा हूँ, मेरी बाइक में तेल कम है और तेल नहीं मिलेगा तो सर बाइक हैवी है, धक्का मार के कैसे ले जाएंगे। पेट्रोल की बहुत कमी है इसमें, पेट्रोल है नहीं, हमें पता नहीं था कि भाई कल से बंद है पेट्रोल पंप।
तो आज परेशानी का सामना, आज वर्किंग डे।
बहुत सर बहुत दिक्कत हो जाएगी अगर नहीं जाएंगे तो, हम तो दूर रहते हैं वैसे भी, बड़ी परेशानी हो जाएगी, बाइक को खड़ी करने बस में जाना पड़ेगा, फिर क्या करें, मजबूरी है।
इस तरह के हालात और इस तरह की तस्वीरें जो हैं वो आज जगह जगह देखने को मिल जाएंगी, क्योंकि आज वर्किंग डे है, सोमवार का दिन है और लोग जो काम पेशे पर निकले हैं अपना अपने अपने दफ्तरों को जाने के लिए, वो अब पेट्रोल पंपों की तरफ देखकर वापस लौटते नजर आ रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट चेतन शर्मा के साथ सूरज अरोड़ा, News Nation, दिल्ली।
सूरज अरोड़ा इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सूरज, सबसे पहले इनकी मांग के बारे में जानना चाहेंगे कि आखिर पेट्रोल डीलर्स जो हैं वो किस डिमांड के साथ इस बंद में उतरे हैं।
अक्षय, आप भी जानते हैं और ये बहुत इस पर हल्ला भी हुआ था और तमाम जो पार्टियां हैं, पॉलिटिकल पार्टियां, वो भी सड़कों पर उतरी थी लगातार जिस तरह से पेट्रोल और डीजल के रेट बढ़ रहे थे। ऐसे में मंथन हुआ और मंथन के बाद केंद्र ने ढाई रुपए की छूट जो है पूरे देश में डीजल और पेट्रोल की कीमतों को लेकर दी थी और साथ ही साथ रिक्वेस्ट की थी तमाम राज्यों से कि वो VAT में इतनी छूट देकर पब्लिक को राहत दें। कई राज्यों ने छूट दी भी, लेकिन दिल्ली की तरफ से इस तरह का कोई कदम नहीं बढ़ाया गया। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार ने इस पर कोई संज्ञान नहीं लिया, जिसके बाद दिल्ली में पहले पेट्रोल के दाम कम होते थे बाकी राज्यों की तुलना में, वो बढ़ते हुए नजर आए, जबकि उत्तर प्रदेश में दाम नीचे हो गए।